पुराने जमाने में अब भी मज़ा आता है बाद्टू जो चिस्प्री मिलती है वो काफी टेस्की होती है गर्याह से कितना दूर है हमें बहुत सारा खा लिना चाहिए मुझे वह अरवाना चाहिए यह मुझे दिनों से ही है शिंचैन तुम पैसों का ध्यान रखना मैं बस अभी थोड़ी दिर में आती हूँ ओके इसे सिर्फ देखना नहीं है इसका ध्यान रखना है ताकि कोई और न ले जाए ठीक है मम पाफ करना बेटा मुझे थोड़ी से देर हो गई ठीक है बेटा अब हम चल सकते हैं चलो अरे ये लड़का तो कुछ समझता ही नहीं है अब मैं क्या करूँ अरे शिंचैन अब छोड़ तो इसे मैं कह रही हूँ ना छोड़ा इसे सुमी धराओ शिंचैन प्यार उम्हे मेरी काते समझ में नहीं आती आजकल कितनी महंगाई हो गई है इसलिए मैं ज्यादा सामान भी नहीं खरीद पाई माम माम देखो उदर उदर देखो लगता है कोई इसे छोड़ गया है वो अपनी पूछी ला रहा है शायद ये तुमसे दोस्ती करना चाता है माम क्या हम इसे घर ले जा सकते हैं नहीं बेटा इसका ध्यान कौन रखेगा वाउक पर कौन ले जाएगा मेरे पस वैसे ही बहुत काम है मैं इसका द्यान रख लूँगा मम, मैं इसे वॉक पर भी ले जाया करूँगा हम्, अगर तुम कहते हो तो ठीक है, चलो इसे ले चलते हैं वैसे भी घर में एक डॉगी हो तो अच्छा लगता है, क्यों शिंचान? मम, आप तो बहुत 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 है, बहुत नहीं समझदार मेरा वही मतलब था, इदर आओ, इदर आओ, जल्दी से इदर आजाओ ये तो बहुत बड़ा है, मम ये तो मुफ्त में बहुत बड़ी चीज मिल गए चलो मम को नमस्ते बोलो और उनका शुक्रिया अदा करो जाओ जाकर आप जलाने के लिए लगड़िया लेकर आओ, जाओ और हाँ, इसे वापस छोड़ कर आना मुझे माफ कर दो, तुमने सुना रहा मम ने क्या कहा, तुम हमारे साथ नहीं रह सकते पर मैं तुम्हे इस तरह चोड़ कर नहीं जाना चाता पर मुझे तुम्हे यहाँ चोड़ना ही होगा तो क्यों न तुम मेरी लगड़िया उठाने में थोड़ी सी मदद कर दो अब इसे कहा रख दू, अरे वाह यहां तो बहुत सारी जगह है ये लो, ये लो, होई, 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 अरे तुम तो बहुत काम की चीज़ हो शायद मम तुम्हे घर पर रख ले अरे शिंचान अभी तक वापस क्यों नहीं आया, बहुत देर हो गई मिटसी, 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 मिटसी खैरी आप जल्दी आ गए, लेकिन खाना अभी तयार नहीं है कोई बात नहीं मिट्सी तब तक मैं आराम से नहां लेता हूँ नहीं नहीं मैं तो तुम्हें कुछ और बताना चाहता था मिट्सी दरसल बागी है के एक बहुत बड़ा जानवर इस तरफ आ रहा है और लोग अपनी जान बचाकर भाग रहे हैं अब क्या होगा हैरी चलो चल्दी करो सारी जरूरी चीज़ी ले लो और यहां से चलते हैं तुम कितने साफ्ट हो तुमारे उपर सवारी करने में बहुत मज़ा रहा है लेकिन मॉम तुम्हें रखने के लिए तयार नहीं होंगी तुम बहुत काम के हो लेकिन तुम इतने बड़े हो तुम्हारा खयाल रखना आसान काम नहीं है इसलिए तुम हमारे साथ नहीं रह सकते लगने आ रास्ते में गिराते नहीं दीना आरह वो देखो वो सीधर श्रीमान नुहारा के घर की तरफ आ रहा है मिच्छी कोई ज़रूरी चीज घर में तुम भूल तो नहीं गई हो ना अरे मैंने सेल में जो ड्रेसेस खरीगी थी वो तो मैं लाना ही भूल गई अब पस्ताय क्या हो तो जब चड़िया चुक गई खे वो देखो उज़र कौन है ये तो शिंचन है ये क्या है मैंजे आपकी बात सुनाई नहीं दे रही मुझे प्योद्याइदे खे पुछ सुनाई नहीं दे रहा माम जोर से बोलू न ये आवास कैसी हो रही है विजली कड़क रही है क्या हमें कुछ करना होगा अगर वो वहीं खड़ा रहा तो गड़ बड़ हो जाएगी घरी उसे बचाना होगा शिंचान भागो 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 यह कितना प्यारा दिखता है माम यह कितना प्यारा है क्या हम डागी की जगए इससे घर ले जा सकते है लगता है माम मान गई है यह ही इतना प्यारा मुझे नहीं लगता वो हटेगा माँ से सुरो डॉगी, अगर तुम शिंचान की मदद करोगे तो मैं तुमें घर ले चलूँगी मैंने तो इसकी उम्मीद भी नहीं की थी इस तरह से लगदिये को भी खेहना अच्छी बात नहीं होती है मैंने कितनी महनब से सारी लखनिया जमा की थी शिंचान, शिंचान, ये लो डॉगी, तुम जितना चाहो उतना खा सकते हो शिंचान की मदद करने के लिए ये तुम्हारा इनाम है शिंचान ये तुम्हारे लिए अरे वल ये कितना उचा है वो देखो, डाड वहाँ पर है अरे दाड यहां से कितने छोटे लग रही है हाई डाड मुझे यहां पर समाम के साथ बिठा कर चले गए यहां कितना मज़ा रहे हैं न मम हाँ आज तो हमने ज्यादा ही मज़े किये हैं हां तुम लोगों को तो बहुत मज़ाया होगा अब मुझे बड़ा मज़ाएगा क्योंकि मुझे बहुत देर तक गाड़ी से लानी पड़ेगी और धक जाओंगा अना घर जाते जाते अब ज्याना बात मत करो चलो हम चलते हैं वैसे भी बहुत देर हो गई है तो यह दूआ करो जाते वक्त जादा ट्राफिक ना मिल जाए हमें ओरे इतना लंबा ट्राफिक जाम यह हमेशा मेरे साथ क्यों होता है कब पहुँचेंगे लगता है आगे कोई काम चल रहा है दैट क्याप को उमीद है कि यह ट्राफिक जैम जल्दी खत्म हो जाएगा पता नहीं बेटा मिट्सी और हिमावारी इतने शांत कैसे हो गए है यह लोग तो सो भी गए कितने निश्चिंता है कोई चिंता नहीं आई नहीं डैट डैट देखी हमारी सामने वाली कार को देखी है हम पीचे रहा है अब देखो सरा है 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 जिन चान बेटा मुझे लगता है कि यह वो नहीं थी जो तुम समझ रहे थे डैट लगता है हमारी आख को दोगा हो गिल सही कह रहा है हूं बेटा हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ कुछ दिर बाद जो कहोगे वो खिला दूंगा पर अभी भूख की बात मत कहो अब यह मिल गया है यह ले लो और चुप हो जाओ बस ठीक है अरी जाय शुक्रिया डेग चॉकुचिप का सबसे बड़ा पैक तो नहीं इस तरह आप उनकी आदते बिगार देंगे अरे मैं तो नरी गया था तुम तो सो रही थी ना अच्छा हुआ तो मुट गई थोड़ी देर आगे आजाओ और गाड़ी चला लो मिच्ची हाँ हाँ हैरी मुझे ट्राफिक जैम में गाड़ी चलानी नहीं आती है ट्राफिक जैम ना भी हो तब भी कौन सा आता है अब थोड़ी देर के लिए मैं भी आराम कर सकूंगा अरे बात सुनो मैं आगे नहीं बढ़ पा रही हूं अरे कोशिश करो तुम खड़ सकती हो ऐसा मिच्ची सच में हैरी फिकर मत करो चलो पर उस गाड़ी में जो है वो कितने अजीब लग रहे है और वो अगली गाड़ी वाला कितने गुसे में लग रहा है कैसे गाड़ी चला रही हो तुम इस तरह तुम परसों पहुचेंगे घर मामा आपी तो कहती थी किसी भी हाल में हाट नहीं माननी चाहिए हां मैं सब समझ गई चलो चलते हैं हां मैं अंदर नहीं जा पा रही हूं रहे लेकिन इस लें में काड़ी चलाना खतरनाख है मिच से समझो तुम्हारे लिए कहनत इतना असान है और ब्रेक लगा दो यह देखो हम अंदर आ गए ऐसी खतरनाख ड्राइविंग मैंने आज तक नहीं देखी यह तो बिल्कुल एक रोलर कोस्टर जैसा था माम मज़ा आ गया ठीक कह रहे हो शेंचन पर तुम सब ठीक को हो न अरे उस आदमी का मू हमारे तरफ क्यूं है माम लगता है हमारी गाड़ी उल्टी खड़ी है ओ नहीं अरे सुनो तुम दोनों उठो अरे शेंचन तुम तो उठ जाओ ओ नहीं सब लोग इतनी शांती से सो रहे हैं अब मैं क्या करूँ मुझे भी नींदा रही है सुन्ट की कीत तुमको कोई लोटा दे रग्या क्यारा ये मुझे क्या हो रहा है ओ नहीं ये सब मैं क्या के रही हूँ ला ला, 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 ल हैरी अब तुम्हारी बारी है चलो बोलो मुझे ये लगा नहीं था कि तुम इतनी देर गाड़ी चला पाओगी मिंसी लगता है आप हर गई डेड़ लाँ हर बार मेरे साथा सही होता है हीमदारी कगुया प्रिंसेस है एक समय की बात है नुहारा फैमिली फरनीचर बनाने का काम किया करती थी वो पहाडों से बैंबूज लेकर आते और उससे फरनीचर बनाते थे उन्हें इस काम से ज़्यादा नहीं मिल पाता था जाने का वक्त हो गया है चलो मैं चलता हूँ आज के दिन मैं अपना दिल लगा कर पूरी मेहनत करने की कोशिश करूँगा और एक दिन हमेशा की तरह वो जंगल में बैंबूज लेने गए उन्हें जंगल के अंदर एक रोश्नी नजर आ रही थी वो उस रोश्नी के और करीब गए उन्होंने देखा बहां एक बैंबू चमक रहा था उन्हें लगा उससे उन्हें फायदा होगा और वो उसे काटने लगे और तभी उन्होंने देखा उस बैंबू के अंदर एक बहुत प्यारी सी बच्ची थी और अपने साथ उसे घर ले जाने के बाद नोहारा फैमली ने उसका नाम कागुया प्रुंसिस रखा हमने अभी तक इसका नाम तो सूचा ही नहीं है अरे अभी तो इसका दाइबर बदला था ठीक है ठीक है मैं आती हूँ अभी थब ठीक हो जाएगा चुप रहो अब ये हाई क्या है अब ये हलो मत कहो तो मैं आखेर क्या करूँ सुनो जब बच्चे घर लोटते हैं तो उन्हें प्यार से कहना चाहिए मैं घर आ गया माम अगर जोकर अपने घर आया तो देखिए मैं सबको हसा कर घर आ गया माम तुम अब बड़ी भाई हो इसलिए मेरी मदद करनी होगी बड़ा भाई अरीजा मेरी प्यारी सी बेहन है जब तक मैं डाइपर बदल रहे हूँ तब तक तुम चूले पर आग देखते रहना चीक है ठीक ही बस देखना ही नहीं है इसकी मदद से आग को अज़स्प भी करना है ठीक ही अरे ऐसे मत करो ठीक से फूख मारो कागुया प्रिंसस के आने से पहले ये परिवार खुश रहता था पर उसके आने के बाद ये खुशी दो गुनी हो गई थी और अब वो ज़ादा खुश रहने लग गई थे हां सच में बहुत हसी आ रही थी अधर खुश लिग रही है और जैसे ही कागुया प्रिंसस की आने की ख़बर शेहर में फैली उससे मिलने के लिए तीन लड़के शेहर में आ गए हिरोशी उन्हें मना करने का तरीका सोच रहा था और तब ही उन्हें एक बात सूजी मैंने सोच लिया है कि प्रिंसस उससे दूस्ती करेगी जो सफेद नाक की क्रिस्टल बॉल लेकर आएगा यह तो खतरनाक है क्या आप सच कह रही है पर हमेला ना होगा मैं भी जाऊंगा यह काम तो कोई पुरा नहीं घर पाएगा यह सुनने के बाद बो सब सफेद नाक के घर की ओर चल दिये जो बहुत दूर था मुझे डर लग रहा है इसना जादा को रहा है कि मुझे कुछ नहीं दिख रहा अरी री बहद बची डरती नहीं मैं नहीं डर रहा हूं समझ गये तुम क्या हुआ क्या बात है क्या हुआ अरे वो देखो एक क्रिस्टल बॉल ये एक सफेद नाक क्रिस्टल बॉल लगता है यह तो बहुत सारे है हमें ये वाला लेकर जाना चाहिए कितना असानी से मिल गया अब वापस चले रुक जाओ बच्चों तुमने ये क्या क्या तुम्हारी हम्मत कैसे हुई मेरी बाल चुराने की अरे ये तो मिस्टर सफेद नाक है हेलो मिस्टर सफेद नाक क्या बच है ये बाल प्लीज दे दीजी बिल्कुल नही किराय पर दे दीजी हूँ, हाँ मैं ये किराय पर दे सकता हूँ, लेकिन तीन दिन के हजार रुपे लगेंगे और वापिस करते वक्त ये रसीत मत भूलना शुक्रिया यहाँ पर किराय पर मिलता है, मैंने ये देखा ही नहीं था तुम ये किस लिए खरीद कर लाए हो, शिंचेन बेटा? और तुमने तीन दिन के लिए एक हजार रुपे दिये हैं? है, सही कहाँ पर हमारी प्रिंसेस को चमुती चीज में पसंद है जैसे के मिच्षी को क्या सच में? कागू ये प्रिंसेस आप लोग कैसे हैं? हम दोनों बहुत दूर से आये हैं हम अब तब को है? हम दोनों इस धर्दी पर चांट से आये हैं? मैं यमी हूँ मैं यमी हूँ आपकी हर्ट बग रही हैं हमारे पास वक्त बहुत कम है आप लोग जल्दी कीजिए हाँ? जल्दी कीजिए? हो क्या रहा है? मैं समझी रही कागू ये प्रिंसेस हमारे देश के राजकुमारी है और इसलिए हम इने अपने साथ लेने आये हैं आईए अब हमारे साथ चलिए ऐसे अचानक से मत ले जाओ ये मेरी छोटी बेन है और मैं इसे किसी को नहीं दूँग शिंचे? भाई बेन का प्यारा रिष्टा लेकिन हम प्रिंसेस को यहां तो नहीं छोड़ सकते न आईए प्रिंसेस हमारे साथ चलिए बिल्कुल नहीं प्रिंसेस कहीं नहीं जा रही है सुनो, तुम भी साथ क्यों नहीं चलते अगर तुम हमारे साथ चलोगे तो तुम्हें वहाँ पर सब कुछ मिलेगा जो भी चाहिए जो भी चाहिए खिलोने भी स्नैक्स भी और कुछ और कुछ बच्चे भी खेर लेके लिए ठीक है मम, डैड मैं आपको चिठी जरूर लिखूँगा शिंचैन सुनिए दीदी, आपके अंदर एक ठमकने की शक्ती है ने हाँ हाँ, वो तो है शिंचैन और हिमावारी उन दोनों के साथ चले गए हाँ, मस्तिको और बच्चे चले गए हैं तो कितनी शांती हो गई है सच में बहुत ज़्यादा शैतानी करते थे दोनों अरे तुम अपनी गोद में चावल डाल रही हो और अब तो हमारे परिवार में बस दो ही लोग बचे हैं तुम ने फिर्ट जादा बना दी और फिर ओसी बड़ में वेपस आगया, मुझी है मैरे घर जादा पसंद ही मुझी ब्हूग लगी है शेंचेंचेंचेंच़ काघू या प्रिंसेस तुम खिनने बुए हो दर्वादे अंदर आना चाहिए था और इक्ती रात को पहर मत घूमा करो बेटा, तुम्हारे जाने के बाद हमे बहुत बुरा लग दा तुम्हागे से कही मत जाना हमे छोड कर ठीक है, शिंचैन शिंचैन और हमावारी को बहुत जल्दी ही धरती पर बापस भेज दिया गया उने महाँ इसले नही रहने धिया गया क्योंकि वो बहुत शरार्थी थे बदाई हूँ, बदाई हूँ